एक हिंदू लड़का मुस्लिम लड़की के साथ बना रहा था संबंध, तभी अचानक कुछ ऐसा होता है, दोनों की हो जाती है हत्या। आखिर ऐसा क्या हुआ था? इस घटना के पीछे की सच्चाई को जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना है uttar pradesh के बस्ती जिले के रुदावली गांव में एक गन्ने के खेत में एक लाश पड़ी हुई थी और वहां पर गांव के लोग इधर उधर घूमने के लिए आ रहे होते हैं, तभी उनकी नज़र उस लाश पर पड़ जाती है। वह लाश अर्धनग्न अवस्था में थी और उसको बुरी तरह से किसी ने मारा हुआ था, शरीर पर चोट के निशान थे। तभी दोस्तों गांव वाले इकट्ठे होते हैं और फिर पुलिस को बुलाया जाता है। पुलिस मामले की छानबीन करती है और फिर पुलिस उस लड़के की शिनाख्त करवाती है तो पता चलता है कि वह लड़का उसी गांव का है। उस लड़के का नाम है अंकित और उसकी उम्र है 20 साल। उसके घर वालों को बुलाया जाता है और पूछा जाता है कि यह लड़का कहाँ था, तो उसके घर वाले कहते हैं कि यह ट्रैक्टर चलाया करता है एक ज़मींदार के यहाँ जो कि मुस्लिम है और वहीं पर गया था हमसे कह करके, लेकिन वापस नहीं आया। तभी वह घर वाले उस ट्रैक्टर मालिक के घर जाते हैं और पूछते हैं क्या हमारा बेटा यहाँ पर आया था, तो वो मना कर देते हैं कि तुम्हारा बेटा यहाँ पर नहीं आया। उसके बाद पुलिस छानबीन में जुट जाती है और फिर उसकी कॉल डिटेल्स चेक की जाती है कि आखिरी बार उसके पास फ़ोन किसका आया था। तो दोस्तों, आखिरी बार उसके फ़ोन पर एक अमीना नाम की लड़की का फ़ोन आया था और अमीना 19 साल की है। फिर पुलिस अमीना के घर पहुंचती है। अमीना उसी की बेटी थी जिसके ट्रैक्टर को जो अंकित है वह चलाया करता था। वहां जाकर पुलिस देखती है तो वहां जाकर देखती है कि अमीना की मां और कुछ औरतें वहां बैठकर रो रही थी और फिर वह कहती हैं, पुलिस उनसे कहती है कि तुम रो क्यों रही हो, तो वह बताती है कि हमारी बेटी बीमार हुई थी और एकदम से उसकी मौत हो गई, हमने उसको दफना दिया, इसलिए लोग रो रही है। तभी दोस्तों पुलिस के कान खड़े हो जाते हैं कि एक तो वह लड़का अर्धनग्न अवस्था में मिला हुआ था, उसका पैंट नीचे की तरफ खिसका हुआ था, और दूसरा इस लड़की ने उसके पास फ़ोन किया था और अब यह लड़की भी मर गई है और वह लड़का भी मर गया है। तो पुलिस का शक उसके घर वालों पर हो जाता है। उसके बाद पुलिस उसकी डेड बॉडी को कब्र से निकालती है, चेकअप किया जाता है तो उसकी डेड बॉडी पर भी निशान थे मारने और पीटने के। उसके बाद पुलिस उस लड़की के बाप और भाई को अरेस्ट करने के लिए जाती है तो बाप और भाई वहां से फरार हो जाते हैं। दोस्तों पुलिस उनको अच्छी तरह से छानबीन करके ढूंढ निकालती है और फिर पूछती है कि तुमने अपनी बेटी को और उस लड़के को क्यों मारा, तो बाप और भाई कहते हैं कि हमारी बेटी मुस्लिम थी और वह लड़का हिंदू था, यह उससे प्यार किया करती थी और हमने खेत में इन दोनों को रंगे हाथों पकड़ लिया था। फिर हमने इन दोनों को इतना मारा कि मारते मारते इनकी मौत हो जाती है। उसके बाद हम अपनी बेटी को लाकर उसको दफन कर देते हैं और उस लड़के को वहीं ईख के खेत में छोड़ आते हैं। तो दोस्तों पुलिस उनके ऊपर मुकदमा दर्ज करती है और उनको गिरफ्तार कर ली जा, कर लिया जाता है। दोस्तों हिंदू मुस्लिम के नाम पर टारगेट ना करें, यह सिर्फ महज एक खबर है। और मैं आपको बता देना चाहता हूं, अच्छे और बुरे लोग हर धर्म में होते हैं। हम कभी भी अपने चैनल पर हिंदू मुस्लिम बिल्कुल भी नहीं करते हैं, ना ही ऊंच नीच का करते हैं, ना ही कोई जाति और धर्म के ऊपर बोलते हैं। तो यहाँ पर हिंदू और मुस्लिम में बिल्कुल भी इस खबर को ना लें, यह सिर्फ और सिर्फ एक खबर है।
तो दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो इनको आप शेयर ज़रूर कर दिया करें, हम आपके बहुत बहुत आभारी रहेंगे। अगला प्रोग्राम मैं बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें और समाज से थोड़ा सा बचकर रहें, क्योंकि समाज के अंदर अगर आप थोड़ा सा भी गलत कदम उठा उठाते हो तो समाज आपकी जान भी ले सकता है। यह साक्षात प्रत्यक्ष इस वीडियो में मैंने बताया है। तो अगला प्रोग्राम मैं बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।